दन्यवाद और आज हम वो चीज जरूर दिखाना चाहांगे कि जिस पे यह के MSP है थी और रहेगी तो जो असली सच्चाई है भारस सरकार की वो बिल्कुल आपको दिखा देना चाहिए कि जो दिल्ली में जो आंदोलन चल रहा एक साल से किसान आंदोलन पर बठे हुए हैं उनकी डिमांड है कि तीन काले कानून वापसी हो जाएं और MSP पर गारंटी कानून बन जाए जो पूरे देश को लाब हो तो वो क्यों नाप नहीं होना चाता क्यों MSP पर कानून नहीं बनाने देना चाते क्योंकि जो सरकार है या उद्योगपति की सरकार है और उद्योगपति सस्ते में माल को लूटते हैं जो बड़ी-बड़ी कमपनिया हैं आप देखोगे हम जो उत्तर प्रदेश से हर्याना को जोडने वाले जो सड़के हैं जो केंपी उस पे हम हैं यह उनके हैं सस्ते में खरीद करते हैं उत्तर प्रदेश, बिहार, अलग-अलग ईश्टेटगो और जो बड़ी-बड़ी कमपनिया हैं ये अपने वहाँ पर उसको सस्ते में खरीद का ले का जाते हैं अभी जो इसका रेट चल दा ग्यार सो सा बार सो रुपे में खरीदते हैं ये देखो कि पूरे के पूरे ट्रक बरे खड़े हुए हैं ये और इसलिए कीमते नहीं बढ़ेगी के सस्ते में लूट बंद हो जाएगी उनको MSP पर खरीदना पड़ेगा तो पुराने लोग कहते थे जो ये पार्टी है ये बड़े सर्माएदारों की पार्टी है इसाब बचके रहना ये गर गाउं में आगी तो ये लूट का काम करेंगे आपका और आज वही काम हो रहा है इसलिए भार सरका अर एमस्पी पर गारेंटी कानून नहीं बनना चाहती है यह पूरा आप देखोगे लिखाना में एक बार ये अग्षा अगरे पिछे भी खड़े है ये पिछे देखो वह जो खड़े जो पिछे गार्टी विच्छे भी जो खड़े वे वे बीदर खड़े और कम से कम दो हजार से ज़्यादे ट्रक एक राश्टे से निकलते हैं तो हम यह दिखाना चाहते हैं कि अगर यह अंदोलन होर मजबूती से नहीं लड़ा जाएगा तो बाजरे का किसान बाजरा सस्ते में बिच्चेगा मकी का किसान मक्का बिच्चेगा ग्यहू का किसान ग्यहू बिच्चेगा आलू का किसान सस्ते मालू बिच्चेगा और जो दूद की पोलिसी आ रही है दूद का किसान भी सस्ते में बिच्चेगा उसके भी पुसुदन ख हुआ है कि एक साल तक देश का किसान जिस हिसाब से आंदोलन चला रहा है भी घा घ्रṣ दीजै कि ळी दीरे जमीन ने खरीद दी गई बड़ी कंपनियां वहां पर आई और जो चाय के बागान हाज बड़ी बड़ी कंपनियों के हैं और जो किसान थे वे पूर्ण रुपसे वहां पर मजदूर बने यही हाल आप अगर महराष्ट में जाओगे तो धानू की साइड में जहां पर चीकू के खेती होती है यही हाल उनका है और उनका चीकू चार से पांच रुपे किलो बिखता है क्या यहां पर आपको मिलता है यही हाल हिमाचल के सेव का है अब सेल का सिजम खतम होगा सेव का तो उसकी कीमते बढ़नी शुरू हो जाएगी तो इन सब चिज्जों को आप दोलन पर ध्यान दे हम हासी जा रहे हैं अभी जो भी अपडेट होगी आपको आसी पहुच का बताएंगे हमारा दो दिन का प्रोग्राम उसी साइड का है कल नो मेंबरी की उसकी मिटिंग है कल शिंगू बोडर पर कल उसमें शामिल होंगे आते विए आपका बहुत-बहु if you like our channel please subscribe and to get notifications about news please click the bell icon